इस वक्त हमारे साथ BJP के प्रवक्ता प्रभाकर मिश्र जी हैं। इनसे जानेंगे कि आखिर एनडीए में जो सीट शेयरिंग का फॉर्मूला सामने आया है, सीट बंटवारे का जो ऐलान हुआ है, उनमें pashupati paras और मुकेश Sahni से भी बात करने की चर्चा चल रही थी, वो दोनों गायब क्यों हैं, उनको एक भी सीटें क्यों नहीं मिली है। प्रभाकर जी, सीट शेयरिंग का ऐलान हो गया है, किसके खाते में कितनी सीट गई है, कौन-कौन सी सीट गई है, ये भी फाइनल हो गया है। लेकिन pashupati paras जो आपके साथ एक ईमानदार अ, अलाई थी और 2014 से आपके साथ थी, 5 सांसद थे, एक भी सीट नहीं दी है आप लोगों ने।
पहले तो मैं बता दूं कि मैंने पहले ही कहा था कि एनडीए में सीट शेयरिंग को लेकर कोई झमेला नहीं है, मिल बैठकर सब तय हो गया, आप देख रहे हैं, घोषणा भी हो गई।
हम्म।
किसी भी दल का एनडीए से जुड़ने का मतलब सिर्फ राजनीतिक महत्वाकांक्षा और राजनीतिक लाभ नहीं होता, बल्कि एनडीए के साथ जुड़ने का मतलब राष्ट्र सेवा की मुख्यधारा से जुड़ना होता है।
हम्म।
जो राष्ट्र सेवा, राष्ट्र सेवा के प्रति समर्पण की भावना रखते हैं वही एनडीए से जुड़ते हैं।
जी।
वही वजह है कि एनडीए की सीट में और किसी पद को लेकर घटक दलों में खींचतान नहीं होती, जैसे आपको दिख रहा है सब सीट शेयरिंग हो गया। एनडीए में आपसी सहभागिता है, इसके लिए घटक दल चाहे छोटे हो या बड़े, सभी की भागीदारी का सम्मान किया जाता है। chirag paswan, pashupati kumar paras, उपेंद्र कुशवाहा और जीतन मांझी।
नहीं, लेकिन सिर्फ, सिर्फ एक ही का गला दबाया गया है प्रभाकर जी, आप
नहीं, हम पूरी बात, पूरी बात करिएगा तो समझ जाइएगा कि हम क्या बोलना चाहते हैं।
जी।
मांझी जी की पार्टी एनडीए का अभिन्न हिस्सा है, मैंने pashupati paras का भी नाम लिया आपको।
हम्म, हम्म, हम्म।
यह भागीदारी सिर्फ चुनाव लड़ने और सीटों के हिसाब से तय नहीं करनी चाहिए, नहीं तय करनी चाहिए।
हम्म।
सभी के लिए राष्ट्र सर्वोपरि है, न कि राजनीतिक महत्वाकांक्षा।
जी। हम्म।
राष्ट्र हित में एनडीए की नीति होने के, होने के कारण ही आज एनडीए के घटक दलों की संख्या बढ़ती जा रही है।
जी।
हम भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व यह जरूर इस बात की चिंता कर रहे होंगे कि आदरणीय pashupati kumar paras जी <clears throat> जो हमारे अंग हैं, एनडीए के अंग हैं, आज भी हैं, उनके साथ भी न्याय हो, उसकी भी चिंता की जा रही होगी।
हम्म। हम्म।
लेकिन परिस्थिति ऐसी बनी होगी जिसके कारण उन्हें हम लोकसभा में कोई सीट नहीं दे पाए। लेकिन हम अच्छी तरह जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की जो सोच है घटक दलों को लेकर के, छोटी दल हो या बड़ी दल हो, सबका हम सम्मान करते हैं।
मतलब आपको लगता है कि अभी भी pashupati paras आप लोग के साथ रहेंगे राष्ट्र हित में?
जी बिल्कुल रहेंगे, बिल्कुल रहेंगे।
अच्छा, मैं, मैं, मैं pashupati paras की पार्टी की जो मुख्य प्रवक्ता है उनका रिएक्शन बताता हूँ।
हम्म।
सीट शेयरिंग के बाद उन्होंने कहा कि याचना नहीं अवरण होगा।
जी जी, उनका व्यक्तिगत विचार हो सकता है उनके पार्टी के प्रवक्ता का, लेकिन जहां तक pashupati paras जी का सवाल है, उनकी आस्था नरेंद्र भाई मोदी के साथ है और नरेंद्र भाई मोदी के प्रभावित, प्रभावित भी रहते हैं, उनका सम्मान भी करते हैं।
जी। हम्म। जी। लेकिन, लेकिन गिव एंड टेक की राजनीति में गिव एंड टेक चलता रहता है प्रभाकर जी।
जो नरेंद्र भाई मोदी कहेंगे उसको वो पालन भी करेंगे।
हाँ।
उनको कई तरह का ऑफर दिया गया होगा, मुझे ऐसा प्रतीत होता है।
हम्म।
और हम जानते हैं कि उन, उनके मन में कोई मलाल नहीं होगा। बहुत जल्दी आपके सामने यह भी आएगा कि pashupati paras भी एनडीए के हिस्सा है।
अच्छा, एक खबर आई थी, चलिए ठीक है, Paras जी पर जो भी आपका भरोसा है, हम चाहेंगे कि उस भरोसे पे खरे उतरे वो।
मुकेश Sahni से भी डील होने की चर्चा चल रही थी कि आप लोगों से वार्ता चल रही है, कहाँ बात बिगड़ रही है, क्यों नहीं आए वो?
बात तो चल ही रही थी, अब कहीं सहमति नहीं बनी होगी, कोई उनकी जो इच्छा होगी, जैसे आपने देखा टीवी में कि उनका पहला मांग था कि राष्ट्रीय स्तर पर समाज को आरक्षण दिया जाए, ये तुरंत त्वरित कार्रवाई तो होता नहीं है, इसमें समय लगता है।
जी। जी। जी, ना भरोसा चाह रहे थे वो, भरोसा ही चाह रहे थे, आरक्षण नहीं चाह रहे थे।
भरोसा तो देखिए, जब टीम के साथ बैठे होंगे या माने राज्य की टीम हो या केंद्र की टीम हो, उनके साथ बैठे होंगे तो चर्चा जरूर हुई होगी।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
मेरा आज भी मानना है कि हमारे जो भी हमारे साथ आना चाहते हैं, हम उनका पूरा सम्मान सहयोग करते हैं और सम्मान करते हैं, उनकी बातों से इत्तेफाक भी रखते हैं।
हुँ।
हम ये नहीं कहते कि माने निषाद समाज को आरक्षण नहीं मिलना चाहिए, हम उसके पक्ष में हैं, लेकिन इसका समय होता है।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
आज उस बात को उठाना और यह कहना कि जब तक यह तय नहीं होगा तब तक हम किसी का साथ नहीं देंगे, या मुझे ठीक प्रतीत नहीं होता है।
ओ तो बात बात
आपको पहले एनडीए एनडीए का हिस्सा बनना चाहिए था, एनडीए के साथ रहना चाहिए था।
हुँ, हुँ।
और एनडीए ने आज तक जो मैनिफेस्टो में, यानी एनडीए ने आज तक जो मैनिफेस्टो में वादा किया था उसके 99.9% वादा को निभाया, ये सब जानते हैं।
नहीं तो वो तो रह के देख चुके हैं ना। हाँ।
तो जब एनडीए का मैनिफेस्टो बनेगा तो उसमें मुकेश Sahni अगर अपनी बात रख पाते और उसमें वो शामिल हो जाता तो होता। अब तो आचार संहिता लग गया, अब कैसे कोई घोषणा कर सकता है लोग?
लेकिन आप ले लेकिन नहीं नहीं वो तो अंदर की बात होती है और एनडीए में रह के देख चुके हैं मुकेश Sahni, आप लोगों ने पार्टी ही तोड़ दी थी पूरी उनकी, सारे विधायकों को अपने में मर्ज कर लिया था।
हम्म, हम्म। नहीं नहीं, वो सब देखिए, उनके विधायक उनके साथ रहना नहीं चाहते होंगे। मुझे नहीं प्रतीत होता है कि एनडीए का इस तरह का कोई।
लेकिन लेकिन आपको ये लगता नहीं है कि अब अब मुकेश Sahni निषाद अ, समाज पर अच्छ अच्छी पकड़ रखते हैं, तो वो अगर आपके अगेंस्ट में उतरे तो फिर इसका अ, नुकसान थोड़ा बहुत उठाना पड़ सकता है आपको?
देखिए देखिए मेरा आज भी मानना है कि मुकेश Sahni जी के नजर में राष्ट्र सर्वोपरि है। ये कोई क्षेत्रीय पार्टी, क्षेत्रीय चुनाव नहीं है, राज्य का चुनाव नहीं है।
जी।
इस इसको बड़े एस्पेक्ट्स में देखना चाहिए।
हुँ।
और मुकेश Sahni जी अगर भारत के भारत को शिखर पर देखना चाहते हैं, सर्वोच्च शिखर पर देखना चाहते हैं, तो एनडीए के साथ रहेंगे, मेरा आज भी मानना है।
चलिए, चलिए प्रभाकर जी बहुत-बहुत धन्यवाद आपका।